कि हलो दोस्तो मेरा नाम है रभी वर्मर आप देख रहे हमारा यूटूब चैनल जिसका नाम है माईड़िस दोस्तो आज किस रूडियो में हम आपको यह बताने वाले हैं कैसे आप अपने ओपो के स्मार्ट फोन को अलॉग कर सकते हैं किसी दूसरे ओपो के स्मार्ट फोन के जी हाँ दोस्तों ये ट्रिक बहुत ही डिमांडेबल था बतलब कि बहुत सारी यूजर्स ऐसा वीडियो बनाने के लिए मुझे कमेंट्स किये थे कि आप एक वीडियो बनाईए कि किसी एक स्मार्टफोन से दूसरे स्मार्टफोन को किस तरीके से अनलॉक करते हैं अलड़ी बहुत सारे यूटूबर इसके उपर वीडियो बनाए हुए हैं लेकिन वो तरीका बहुत सारे यूजर्स को समझ में नहीं आ रहा था तो ऐसा रिक्वेस्ट आया है बहुत सारे यूजर्स के तरब से कई दुकानदार भाई जो हैं उन्होंने कमेंट किया थे कि सर आप एक ऐसा वीडियो बनाए कि एक स्मार्टफोन को दूसरे स्मार्टफोन से कैसे अनलॉक करेंगे आज का ये वीडियो बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाला है बीना इंटरनेट का जिहां दोस्तों दूसरे स्मार्टफोन में भी कोई इंटरनेट नहीं चाहिए हमें जिहां दोस्तों कोई इंटरनेट ऐसा हाई स्पीड हमें नहीं चाहिए वाइफाई नहीं चाहिए तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहला काम आपको हमारी च orbits को सब्सक्राइब कर लेना है, सबसे जाएज बैल अकन को भी दबा लेना है, अगर आप जौन करना चाहते हैं, आप हमारे चैनल को जौन करने से फायदा ये होता है, कि आप हमारे member बन जाएंगे आप हमसे directly बात कर सकते हैं किसी भी topic के उपर या आपको कोई special video चाहिए किसी particular model के उपर किसे smartphone के उपर चाहिए हो realme का model हो auto का model, vivo का model हो iphone का model हो, samsung का हो किसी भी android smartphone का especially अगर आप कोई video बनाना चाहते हैं और वो video सिर्फ आपके लिए हो तो ऐसा video भी हम बना देंगे आपके लिए, आपके लिए करना आपको बसितना ही है कि आपको हमारी channel को join कर लेना है तो आज का ये video हम start करने जा रहा है, बहुत ही गौर से देखिएगा, step by step समझेगा कि किस तरीके से आपको ये trick करना है, सबसे पहले काम आपको same mobile चाहिए अगर ये OPPO का है, तो ये भी आपको OPPO का ही होना चाहिए हमारे पास ये OPPO का higher version smartphone है, अब देखिए आपको क्या करना है अगर आपने इसमें dual sim या single sim लगा हुआ है, जो smartphone आपका lock पड़ा हुआ है आपको इस smartphone का sim card जो है, अपने इस दूसरे smartphone में लगा लेना है, पहला ये एकदम must है, अगर इसमें कोई sim card नहीं है, तो अब ये आप नहीं कर पाएंगे already अगर कोई भी smartphone होता है, उसमें sim लगा ही होता है, अगर चोरी का smartphone है, तो ये trick बिल्कुल भी ना करें, वरणा आपको jail हो सकता है, ये एक बहुत ही गैर कानूनी काम है, इसको बिल्कुल ही ना करें देखिए, आपको यहाँ पे करना क्या है, पहला जो आपका smartphone है, उसमें आप चले जाएगा, इस तरीके से और यहाँ पे आपको dialer pad पे type करना है, ये कुछ numbers मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, इस number को आप no down करके, इसको आप इस तरीके से जो method बता रहा हूँ इसको कर लिजिए, और जितनी बार में मैंने ये किया है, आपको उसी तरीके से करना है, वीडियो समझ में ना आए, तो आप back करके आप देख सकते हैं, इसके बाद आपको यहाँ पे करना है, ये बहुत ही छोड़ा सा काम, star has it, और ये जो option में आपको दिखा रहा हूँ, ये आपको करना है, इसके साथ साथ आपको यहाँ पे करना है, ये है कि आप जो है आपका software version में आपको देखना है कि आपको PCB number कितना है, PCB number हमारे यहाँ पे 957 जो कि 1000 से कम होना चाहिए बहुत सारे वीडियो में है, मैंने आपको अलड़ी बताया हुआ है, तो इस बात के आपको ध्यान लेकना है, अब हमारा स्मार्टफोन का काम यहाँ पे खतम हो जाता है हमने दूसरा उपो का स्मार्टफोन लिया, कुछ इस तरी के से, और देख सकते हैं कि हमारे स्मार्टफोन में इंटरनेट कनेक्टिविटी अभी अनेबल है, वाइफाई हमारा यहाँ पे अनेबल है, तो हमें यहाँ पे करना है यह, कि अपना वाइफाई आफ कर लेना है, अगर डेटा है तो इसको भी आफ कर लीजिए, हमने यहाँ पे दो सिम का परियोग किया हुआ है एक इस मोवाईल का सिम कार्ड इसमें मैंने अल्रेडी लगा अब आब वो जो सिम कार्ड है, आपको ध्यान देना है सिम वन में लगा होना चाहिए सबसे इंपोर्टेंट चीज सिम वन में लगा होना चाहिए अब आप यहाँ पे सेटिंग को ओपन कर लें ठीक है, अब आपका जो स्मार्टफोन होगा कोई दूसरा, ओपो का उसमें यहाँ पे जैसे साइन इन का आप्शन आ रहा है तो आपको नाम से ऑप्शन आएगा जो भी नाम आपने क्रियेट किया हुआ है अगर साइन आ रहा है तो बहुत अच्छा है आपने यानि को साइन नहीं किया हुआ है लेकिन बहुत सारे लोग इसको साइन इन करके रखते हैं अपने नाम से, किसी भी नाम से यह sign in क्या होता है अगर यहाँ पे नाम है तो आप उसको click करके नीचे आपको log out करने का option दिख जाएगा तो आपको यहाँ पे log out कर लेना है ओके अब यहाँ पे दूसरे smartphone में आपको यहाँ पे sign in वाले बटन पे कुछ इस तरीके से click करने ना है तो अब जैसे ही click करेंगे आपको यहाँ पे push इस तरीके का notification आ जाएगा तो आपको यह नहीं करना है आपको इस number पे notification नहीं कराना है आप यहाँ पे गौर से देखिए आपको यहाँ पे दिखे का नीचे में यूज अनदर नमबर तो जैसे ही हमने यहाँ पे शाइन इन पे क्लिक किया आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको मैसेज दिख रहा होगा शाइन यूर एकाउंट अब आपको यहाँ पे अपना जो मुवाइल नमबर है वो यहाँ पे इंटर कर लेना है और email address यहाँ पे आपको इंटर कर लेना है और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि आपको next करके एक option आ रहा है तो आपको यहाँ पे next कर लेना है तो जैसे ही आप next वाले option में जाएंगे आपका जो smartphone है वो sign in हो जाएगा OTP आ जाएगा अब यहाँ पे आपको क्या करना है जैसे ही OTP आएगा आप उसको sign in कर लिजेगा sign in करने के साथ आपके इस smartphone का जो जो भी settings है सारा का सारा आपको इस smartphone में transfer हो जाएगा अब आपको करना क्या है जैसे यह आप आपने कर लिया अब आपको अपना यह smartphone turn off कर लिना है तो हम यहाँ पे इसमें सारे process को complete कर लेते हैं बहुत ही जल्दी से और जल्दी से आपको दिखाएगे कि किस तरीके से इसको करना है और उसके बाद आपको हम बताएगे कि किया क्या आपको करना पड़ेगा तो बिल्कुल बने रहे ही आप हमारी इस चैनल के साथ विudeo में करें नए हैं पहली बार आप हमारी चैनल पर है तो हमारी चैनल को सुब्सक्राइब कर लेजिएगा साथ-साथ बेल आकर अंको भी तबा लेजिए गा तो दोस्तों यहां पे हमने सारा प्रोसेस कर लिया है आपने भी यह प्रोसेस कर लिया होगा अब चलते हैं हम अपने इस स्मार्टफोन की ओर हमें यहां पे करना है सिर्फ इतना ही काम कि आपको इस स्मार्टफोन को कुछ इस तरीके से स्क्रॉल करना है Engineer Mode के Main Park पे हम यहाँ पे आ गया हैं जिसके बाद आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से स्क्रॉल करना है स्क्रॉल करने के साथ साथ आप पाएंगे कि जो आपका Smartphone है वो यहाँ पे Unlock हो गया है तो आज के इस वीडियो में आपने सीखा कि अपने एक Smartphone को दूसरे Smartphone से कैसे हम Unlock कर सकते हैं बहुत ही आसानी से तो जो जो वीडियो गर आपको अच्छा लगे तो आप हमाई इस चैनल को लाइक कीजिएगा दोस्तों के साथ share कीजिएगा, subscribe कीजिएगा चाते साथ चैनल पे बिल्कुल नए हैं तो आपको मैं बता दू के हम ऐसे ही इंटेस्टिंग वीडियो, पासवर्ट से रेलेटेड, पैटर्न से रेलेटेड, चाहे हो किसी भी कंपनी का Smartphone हो, हम उसको Unlock करते हैं और आजकाई वीडियो इसी के उपर था, बहुत इंटेस्टिंग वीडियो था, ऐसे वीडियो आपको बहुत कम देखने को मैंने हैं यूटूब पे यूटकर आपको step by step बताए कि यहाँ पर क्या करना है वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक्स फर वाचिंग और बाइबाइ